गाँव सिरडान के एक व्यक्ति की सोनीपत केजीपी टोल के पास सड़क दुर्घटना में हुई मौत। गाँव मानावाली में बाबा धर्मगिरी जी की पुण्यतिथि पर लगा मेला, आयोजित हुआ रक्तदान शिविर, सत्तर लोगों ने किया रक्तदान। गाँव ढांड की श्री कृष्ण गौशाला में चल रही श्रीमद् भागवत कथा के समापन पर हवन यज्ञ का हुआ आयोजन। राजकीय महाविद्यालय भट्टू कलां में अभिभावक अध्यापक एसोसिएशन की दूसरी बैठक हुई आयोजित। भट्टू कलां खंड के अनेक गाँवों में महिला एवं बाल विकास विभाग ने नुक्कड़ नाटकों के माध्यम से चलाया जागरूकता का अभियान। गाँव सिरडान के एक व्यक्ति की सोनीपत केजीपी टोल के पास सड़क दुर्घटना में हुई मौत। गाँव सिरडान के एक व्यक्ति की सोमवार रात्रि सड़क दुर्घटना में सोनीपत केजीपी टोल के पास मौत हो गई। मिली जानकारी के अनुसार गाँव सिरडान निवासी 30 वर्षीय चालक अजय गाजियाबाद से अपने कैंटर 407 में सामान लेकर हिसार के लिए आ रहा था कि सोनीपत के केजीपी टोल के नज़दीक उसके कैंटर के आगे एक डंपर ने अचानक लापरवाही से ब्रेक मार दिए, जिससे कैंटर व टैंकर के बीच हुई भिड़ंत में कैंटर चालक अजय निवासी सिरडान की मौत हो गई। इस घटना की उक्त कैंटर के पीछे आ रहे आयसर कैंटर के चालक हनुमान ने तुरंत इसकी सूचना अक्षेत्र के थाना राई की पुलिस को दी। उसने पुलिस को बताया कि वह भी गाँव सिरडान का निवासी है और वह गाजियाबाद से सिरसा के लिए सामान लेकर आ रहा था। उसके आगे अजय अपना कैंटर लेकर चल रहा था। सोमवार देर रात्रि अचानक एक डंपर ने उस कैंटर के आगे ब्रेक लगा दिए, जिससे यह सड़क दुर्घटना हो गई। उसके तुरंत बाद डंपर चालक अपना डंपर लेकर फरार हो गया। पुलिस ने हनुमान की शिकायत पर अज्ञात डंपर चालक के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ उन्यासी, तीन सौ चार ए के तहत मामला दर्ज किया है।
गाँव मानावाली में बाबा।
बाबा धर्मगिरी जी की पुण्यतिथि पर लगा मेला, आयोजित हुआ रक्तदान शिविर, सत्तर लोगों ने किया रक्तदान। गाँव मानावाली में बाबा धर्मगिरी जी की पुण्यतिथि पर हर साल की तरह बुधवार को मेले का आयोजन किया गया। मेले में विभिन्न प्रकार की स्टॉलें मुख्य आकर्षण का केंद्र बनी रही। यहाँ मेले के उपलक्ष्य में रक्तदान शिविर का आयोजन भी किया गया। शिविर की अध्यक्षता महंत राजेश गिरी जी महाराज ने की। उन्होंने लोगों को जानकारी देते हुए बताया कि बाबा धर्मगिरी जी ने अपने जीवन में बहुत से सामाजिक कार्य किए, इसलिए उन्हीं की याद में हर साल की तरह गाँव में मेले का आयोजन किया जाता है। बाबा धर्मगिरी जी अखाड़े द्वारा समय समय पर रक्तदान कैंप, मेडिकल कैंप व सामाजिक कार्य किए जाते रहते हैं। राजेश गिरी जी ने रक्तदान करने वाले लोगों को जागरूक करते हुए बताया कि जीवन में सबसे बड़ा दान रक्तदान माना गया है, क्योंकि हमारे द्वारा किया रक्तदान से किसी को जीवन दान मिलता है। उन्होंने कहा कि आज भी हमारे देश में समय समय पर रक्तदान न मिलने के कारण बहुत से लोगों की मौत हो जाती है, इसलिए हमें रक्त की कमी को पूरा करने के लिए रक्तदान अवश्य करना चाहिए। शिविर में सत्तर लोगों ने रक्तदान किया। उन्होंने बताया कि मेले पर युवाओं को नशे से बचाने के लिए कुश्ती खेल का भी आयोजन किया जाता है।
इस खेल मेले में बहुत दूर दूर से पहलवान खेलने के लिए भी आते रहे हैं। इस दौरान यहाँ भंडारे का भी आयोजन हुआ, जिसमें ग्रामीण महिलाओं व युवाओं ने सेवा भाव से बढ़ चढ़कर भाग लिया और अपनी सेवाएँ दी। इस दौरान अनेक श्रद्धालुओं ने यहाँ भोजन ग्रहण किया और यहाँ सेवा भाव से इस कार्य में का यहाँ बढ़ चढ़कर भाग लेते हुए अपनी सेवाएँ दी। यहाँ पर उपस्थित स्टालें जो कि मेले में लगाई गई थी, वहाँ पर बच्चों ने भी यहाँ उपस्थित झूलों व विभिन्न गतिविधियों में मनोरंजन करने के लिए शिरकत कर भरपूर आनंद लिया। मेले का देखने को लेकर हजारों की तादाद में लोग पहुँचे। यहाँ पर पूजा अर्चना करने को लेकर श्रद्धालुओं का तांता लगा रहा। गाँव ढांड की श्री कृष्ण गौशाला में चल रही श्रीमद् भागवत कथा के समापन पर हवन यज्ञ का हुआ आयोजन। गाँव ढांड की गौशाला में श्रीमद् भागवत कथा के समापन के दौरान हवन यज्ञ का आयोजन किया गया। बुधवार को संपन्न हुई इस कथा के दौरान भंडारे का भी आयोजन हुआ, जिसमें अनेक गौ भक्तों ने प्रसाद ग्रहण किया। इस अवसर पर हवन यज्ञ के दौरान कथावाचक महाराज चतुरदास व उनके सहयोगी अनिल शास्त्री ने विधिवत रूप से मंत्र उच्चारण कर उपस्थित गौ भक्तों के साथ हवन यज्ञ में आहुति डालकर क्षेत्र के लिए सुख समृद्धि की कामना की। इस मौके पर जिला प्रधान रामकुमार बुक्कर, प्रधान मांगेराम, सुल्तान फौजी, लीलूराम स्वामी, विजय वर्मा, चिरंजी लाल, लीलूराम सहारन, बलवंत दुरान, सिन्हा, नत्थूराम धायल, अशोक बुक्कर सहित अनेक श्रद्धालु मौजूद थे। राजकीय महाविद्यालय भट्टू कलां में अभिभावक अध्यापक एसोसिएशन की दूसरी बैठक हुई आयोजित। राजकीय महाविद्यालय भट्टू कलां में बुधवार को अभिभावक अध्यापक एसोसिएशन की दूसरी बैठक हुई। इस अवसर पर महाविद्यालय में अध्ययनरत विद्यार्थियों के अभिभावकों को भी शामिल किया गया। इस बैठक में डॉक्टर राजाराम ने आए हुए अभिभावकों का स्वागत किया और अभिभावकों को महाविद्यालय के विषय में परिचय करवाया। इस अवसर पर राजेंद्र सेवदा ने महाविद्यालय की विभिन्न गतिविधियों से अवगत करवाया। महाविद्यालय प्राचार्य लेफ्टिनेंट दिनेश कुमार ने आए हुए अभिभावकों को संबोधित करते हुए विद्यार्थियों की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए प्रेरित किया। साथ ही अपने बच्चों को नशे से दूर रखने, मोबाइल का सदुपयोग करने तथा अभिभावकों को बच्चों के साथ समय व्यतीत करने बारे बताया। इस बैठक में महाविद्यालय के assistant professor doctor Subhash, Rajendra Sevda, Vikrant Mohan, Rajesh Kumar, Sitaram, Vijay Kumar, Amit, Darshan, Deepak, Jyoti Jhajra, Dilsukh, Anil Kumar, Anil Sahrawat, Harish, Madan, Kirti, Dilip, Suman, Wazir, Atmaram, Nirmala Devi, Kamla Devi, Mahendra Singh, Om Prakash, Kanta Devi, Sunita, Govardhan, Ashok सहित अनेक लोग मौजूद थे। भट्टू कलां खंड के अनेक गाँवों में महिला एवं बाल विकास विभाग ने नुक्कड़ नाटकों के माध्यम से चलाया जागरूकता का अभियान।
भट्टू कलां खंड के अनेक गांवों में महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा पोषण अभियान के अंतर्गत नुक्कड़ नाटक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। गांव भट्टू कलां, भट्टू मंडी, पीली मंदौरी, बन मंदौरी, ढिंगसरा, कुकड़ावाली, मेववाला, सरवरपुर में विभाग की टीम ने किशोरियों, महिलाओं व बच्चों को पोषण के बारे में बुधवार को जागरूक करते हुए भव्य नाटक का मंचन किया। इस दौरान सुपरवाइजर राजकौर ने कहा कि महिलाओं को गर्भावस्था के दौरान अपने खान पान पर विशेष ध्यान देना चाहिए। समय समय पर स्वास्थ्य की जांच करवानी चाहिए। शिशु के जन्म के तुरंत बाद मां का पहला दूध जो पीले रंग का होता है वह जरूर बच्चे को पिलाएं। वहीं बच्चे की मां का दूध छः माह तक पिलाना बच्चे को बेहद ज़रूरी है। बच्चे को इसके साथ ऊपरी आहार भी देना बहुत शुरू करें। बच्चे को बढ़ते विकास और उचित पोषण के लिए विभिन्न प्रकार का उचित गुणवत्ता वाला मिला जुला आहार देना बेहद ज़रूरी है। घरेलू उपचार द्वारा एनीमिया की रोकथाम के उपाय बारे भी जानकारी दी गई। वहीं हरे पत्तेदार सब्जियां, गुड़, भुना चना का प्रयोग जरूर करने के बारे में उपस्थित महिलाओं व बच्चों से आह्वान किया। उन्होंने कहा कि हमें अपने स्वास्थ्य के बारे में विशेष तौर पर ध्यान देना चाहिए ताकि महिलाएं, पुरुष व बच्चे स्वस्थ रहें। इस अवसर पर अनेक गणमान्य लोग मौजूद थे।